काफ़ी दिनों से दोस्तों मैं रैलिस इंडिया को फोकस में रखा था, यानी उसे ऑब्जर्व कर रहा था कि रैलिस इंडिया कैसे परफॉर्म करेगा, क्या परफॉर्म करेगा, मूवमेंट वाला स्टॉक है या नो मूवमेंट वाला स्टॉक है, और इसके अंदर कैपिटल लगाएंगे तो कितने दिन के लिए कैपिटल रुक सकता है, कितने दिन के लिए हम लोग कैपिटल होल्ड करके रख सकते हैं, अगर बॉटम जाएगा तो कितना ऊपर जाएगा, कितना ऊपर जल्दी रिएक्ट होगा, कितना ऊपर लेवल जाते हुए हमें कितना जल्दी प्रॉफिट होगा, वो पूरा देखने के बाद, इस पूरे लेवल्स को समझने के बाद ही आज मैं आप सभी के लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ फ्रेश बाइंग देने के लिए। क्यों फ्रेश बाइंग देने के लिए? क्योंकि रैलिस इंडिया में मुझे बहुत नीचे लेवल पे और बेस्ट से बेस्ट बिड प्राइस देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो ऐसे लेवल बार बार हर कोई स्टॉक में देखने को नहीं मिलता। और एक बात है, रैलिस इंडिया थोड़ा कम मूवमेंट वाला स्टॉक है, प्रॉफिट देगा तो भी धीरे देगा, यानी वीकली का भरोसा रख के मत चलिए, monthly short term professional short term target ही रैली इंडिया देगा दोस्तों। तो उसके हिसाब से ही स्टॉक में काम करिए। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं और मैं आपको पूरा कैंडल चार्ट एनालिसिस करते हुए बता दूंगा। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूँ रैलिस इंडिया। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। रैलिस इंडिया का ये वन डे का कैंडल चार्ट है दोस्तों, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। अगर आप देखेंगे स्टॉक के अंदर जो ब्रेकआउट लेवल हुआ था रैली से पहले इधर हुआ था, और दूसरा ब्रेकआउट लेवल देखने को मिला रैली से पहले इधर, और हमें जो पहला ब्रेकआउट देखने को मिला था रैली से पहले इधर। अगर आप देखेंगे स्टॉक के अंदर जो रैली देखने को मिली, स्टॉक उसे पूरा फुलफिल करा है। फुलफिल करके जो रैली यहाँ से लिया है इसे फुलफिल नहीं करा है, और डायरेक्ट इसके अंदर जो फुलफिलमेंट देखने को मिली यहाँ तक देखने को मिली। अगर स्टॉक जाता तो आरएसआई का 40 सपोर्ट पकड़ के यहाँ से ही जाता, पर स्टॉक क्या कर रहा है दोस्तों, इसे कट ऑफ किया है। कट ऑफ कर कर ब्रेकआउट का जो सपोर्ट ब्रेक कर कर नीचे जा रहा है, इस लेवल पे बेस्ट बाइंग प्राइस है दोस्तों। बेस्ट बाइंग प्राइस इसीलिए क्योंकि ऑलरेडी आरएसआई 30 लेवल के नज़दीक है, यानी आरएसआई 30 लेवल के नज़दीक है, और स्टॉक में क्या है दोस्तों, बाइंग। स्टॉक में क्या है, बाइंग। अगर आप देखेंगे स्टॉक नीचे लेवल पे डबल ट्रिपल क्लब होते हुए पब्लिक को कंफ्यूज कर रहा है दोस्तों। ये स्टॉक यहाँ से भागेगा, ये स्टॉक यहाँ से भागेगा। तो अगर आप इसके लिए इस स्टॉक में एंट्री लेना चाहते हैं तो दोस्तों 255, ठीक है, 250, 245, ये तीनों लेवल में आपको मंडे लाइव मार्केट में कौन से भी लेवल देखने को मिली, मिला तो आप स्टॉक में बाइंग ले लीजिए for the exit of 265, for the exit of 265 level के लिए। ये लेवल आप शॉर्ट टर्म लेके चलिए और 280 इसके अंदर प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट होने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि स्टॉक थोड़ा लाइट मूवमेंट वाला स्टॉक है, यानी थोड़ा कम मूवमेंट वाला स्टॉक है, इसीलिए मैं आपको देख समझकर एनालिसिस कर कर आपको टारगेट बता रहा हूँ। क्यों टारगेट बता रहा हूँ? क्योंकि ज़्यादा दिन कैपिटल अटकना नहीं चाहिए। अगर ज़्यादा दिन कैपिटल स्टॉक में अटक रहा है तो दोस्तों हम लोग दूसरे स्टॉक में सही हिसाब से ट्रेड नहीं कर पाएंगे। अगर आप देख रहे हैं तो इसके अंदर बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रहा है। क्या देखने को मिल रहा है? Best buying opportunity. MACD भी दोस्तों कंफ्यूज कर रहा है, पर रैली वाला ही ये भी एमएसीडी बना रहा है। और कैंडल के अंदर देखेंगे जो प्रीवियस टाइम इसका जो पहला ब्रेकआउट था स्टॉक उस ब्रेकआउट के लेवल के नज़दीक है, यानी इसी 245 लेवल के नज़दीक, 255, 245, 240। मैं आपको ये तीन लेवल दे रहा हूँ। इस तीन लेवल में स्टॉक कहीं पे भी बाउंस बैक कर सकता है दोस्तों। चांस मिला एंट्री ले लीजिए और रिवर्सल जाता हुआ स्टॉक के अंदर आपको एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करना है 210। अगर पहली बात तो बहुत नीचे लेवल पे है, इतना नीचे लेवल को तो स्टॉक नहीं टूटेगा, फिर भी फिर भी बोल रहा हूँ अगर स्ट्रैटेजी मेंटेन करना है इस लेवल पे आप मेंटेन करके चल सकते हैं।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
26 फरवरी 2021 फ्राइडे, Rallis India का क्लोजिंग है 255.65 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर फर्स्ट मार्च 2021 मंडे के लिए। मंडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेके चल सकते हैं दोस्तों। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए।